हेलो वीवर्स, आज की वीडियो में हम सीखेंगे जोड़ व घटाना के मिश्रित इबारती प्रश्नों को, और इसमें हम मध्यम स्तर के प्रश्नों को हल करेंगे। तो पहला प्रश्न है, मारुति के पास 628 टाफियाँ थी, जिसमें से 123 राकेश को, 332 मुकेश को दे दिया, तो मारुति के पास कितनी टाफियाँ बची? आप प्रश्न को एक बार दो बार बिल्कुल ध्यान से पढ़िएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि प्रश्न में करना क्या है। फिलहाल मैं बता दूं कि यहाँ दिया हुआ है कि राकेश के पास, मारुति के पास 628 टाफियाँ थी, जिसमें से उसने 123 राकेश को और 332 मुकेश को देने के बाद पूछ रहा है कि कितनी टाफ़ी बची। तो जो टाफ़ियाँ बांटी गई हैं उनको हम पहले जोड़ लेते हैं कि कितनी टाफ़ियाँ बांटी गई हैं। तो हम यहाँ प्रश्न में देख रहे हैं कि 123 और 332 ये हमारी बांटी गई टाफ़ी है। तो सबसे पहले हम 123 को यहाँ नीचे लिख लेंगे। इसके बाद हम 332 है तो 332 के इकाई यानी कि दो को इकाई के स्थान यानी कि तीन के नीचे लिखेंगे। फिर दहाई के तीन को दहाई के स्थान यानी कि दो के नीचे लिखेंगे और इसके बाद सैकड़ा के तीन को सैकड़ा के स्थान यानी कि एक के नीचे लिखेंगे। अब हम इनको जोड़ देंगे ताकि हमें खर्च की गई टाफियाँ मालूम चल सके। तो सबसे पहले हम जोड़ इकाई से करेंगे यानी कि तीन में दो जोड़ेंगे। तो जब हम तीन में दो जोड़ते हैं तो हमारा उत्तर कितना आता है, पाँच। तो इस पाँच को हम इकाई के रूप में लिख देते हैं। इसके बाद हम दहाई के अंक यानी कि दो और तीन को जोड़ेंगे। तो दो और तीन का योग होता है पाँच। तो इस पाँच को भी हम दहाई के स्थान पे लिख देंगे। इसके बाद हम सैकड़ा के अंक एक और तीन को जोड़ेंगे। तो एक और तीन का योग होता है चार। तो इस चार को हम सैकड़ा के स्थान पे लिख देंगे। इसके बाद ये जो हमारी संख्या मिली वह है कुल खर्च की गई टाफ़ी। तो हम क्या करेंगे, अब खर्च की गई टाफ़ी को प्रारंभिक टाफ़ी में से घटाएंगे। तो प्रारंभ में हमारी टाफ़ी थी छः सौ अट्ठाईस। तो छः सौ अट्ठाईस को पहले लिख लेते हैं। इसके बाद जो हमारी खर्च की गई टाफ़ी थी यानी कि चार सौ पचपन, तो उसके इकाई को हम आठ के नीचे यानी कि इकाई के स्थान पे लिख देते हैं। फिर इसके दहाई को दहाई के स्थान यानी कि दो के नीचे लिख देते हैं। और इसके बाद जो हमारा सैकड़ा में चार है, इसको सैकड़ा के स्थान यानी कि छः के नीचे लिख देते हैं। इसके बाद हम छः सौ अट्ठाईस में से अब चार सौ पचपन को घटाएंगे। तो घटाव की शुरुआत हम सबसे पहले इकाई अंक से करेंगे। तो इकाई अंक से करेंगे तो ऊपर हमारा आठ है और नीचे पाँच है। तो जब हम आठ में से पाँच घटाते हैं तो उत्तर हमारा कितना आता है? तीन। तो इस तीन को हम इकाई के स्थान पे लिख देते हैं। इसके बाद हम दहाई के अंक यानी कि दो में से पाँच घटाएंगे। तो चूँकि दो में से पाँच घटाव संभव नहीं है तो हम क्या करेंगे, बगल वाले अंक यानी कि सैकड़ा से एक अंक हासिल लेंगे। तो एक सैकड़ा में हमारे होते हैं दस दहाई, और चूँकि दहाई में दो पहले से है तो यहाँ एक तरह से देखा जाए तो अब हासिल लेने के बाद यहाँ मान कितना हो जाएगा, बारह। तो अब हम बारह में से पाँच को घटाएंगे। तो जब बारह में से हम पाँच घटाते हैं तो हमारा उत्तर कितना आता है, सात। तो इस सात को हम कहाँ लिखेंगे, दहाई के स्थान पे। और चूँकि छः में से एक हमारा हासिल चला गया था तो अब यहाँ छः ना रह करके इसका नया मान क्या हो जाएगा, पाँच। तो अब हम पाँच में से चार को घटाएंगे। तो जब हम पाँच में से चार को घटाते हैं तो हमारा उत्तर कितना आता है, एक। तो इस प्रकार कि जो प्रश्न में हमारा पूछ रहा था कि मारुति के पास कितनी टाफ़ी बची, तो इसका फाइनली उत्तर क्या होगा, एक सौ तिहत्तर। तो इस प्रकार जोड़ और घटाव के मिश्रित इबारती प्रश्नों को हल करते हैं। आइए एक और उदाहरण देखते हैं। अगला प्रश्न है, ममता के पास तीन सौ बत्तीस सिक्के, कंचन के पास दो सौ चौवन सिक्के हैं, तो नौ सौ अंठावन सिक्के पूरा करने के लिए और कितने सिक्के चाहिए। तो इस प्रश्न में भी हम वैसे ही करेंगे।
तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि कितने सिक्के हैं हमारे पास उनको देख लेते हैं। तो ममता के पास है तीन सौ बत्तीस और कंचन के पास है दो सौ चौवन। तो इन सिक्कों को हम जोड़ देंगे ताकि हमें मालूम चल जाए कि कितने सिक्के हमारे पास हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, तीन सौ बत्तीस है तो इसको वैसे ही उतार देंगे। इसके बाद जो कंचन के सिक्के हैं उसके इकाई अंक यानी कि चार को हम इकाई के स्थान यानी कि दो के नीचे लिखेंगे और फिर दहाई के पाँच को दहाई के स्थान यानी कि तीन के नीचे लिखेंगे और इसके बाद सैकड़ा के दो को सैकड़ा के स्थान यानी कि तीन के नीचे लिख लेंगे। इसके बाद हम इनको जोड़ देंगे ताकि हमें मालूम चले कि वर्तमान में हमारे पास कितने सिक्के हैं। तो सबसे पहले हम इकाई में इकाई जोड़ेंगे। तो जब हम दो में चार जोड़ते हैं तो हमारा उत्तर कितना आता है, छः। तो इस छः को हम इकाई के स्थान पे लिख लेते हैं। फिर दहाई के अंक को अब हम जोड़ेंगे तो दहाई में ऊपर हमारा तीन है और नीचे पाँच है, तो तीन और पाँच का योग होता है आठ। तो आठ को हम लिख लेते हैं दहाई के स्थान पे। इसके बाद हम सैकड़ा के अंक यानी कि दो और तीन को जोड़ेंगे। जब तीन और दो को जोड़ते हैं तो हमारा उत्तर कितना आता है, पाँच। तो इस पाँच को हम सैकड़ा के स्थान पे लिख लेते हैं। अब चूंकि हमारे पास कितने सिक्के हो गए, पाँच सौ छियासी, और हमें पूरा कितना करना है, नौ सौ अंठावन। तो कितने सिक्के कम पड़ रहे हैं, तो इसको हम कैसे निकालेंगे, नौ सौ अंठावन में से पाँच सौ छियासी को घटाकर हम उस संख्या को निकालेंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं कि जो हमारी नौ सौ अंठावन है इसको यहाँ ऊपर लिख लेते हैं। इसके बाद हम उसमें से इसको घटाएंगे। तो सबसे पहले हम इकाई के छः को इकाई के स्थान यानी कि आठ के नीचे लिखेंगे, फिर दहाई के आठ को दहाई के स्थान पे यानी कि पाँच के नीचे लिखेंगे। इसके बाद हम सैकड़ा के पाँच को सैकड़ा के स्थान यानी कि नौ के नीचे लिख लेंगे। अब हम इसके बाद नौ सौ अंठावन में से पाँच सौ छियासी को घटाएंगे। तो घटाव के लिए हम क्या करते हैं, सबसे पहले इकाई से शुरुआत करते हैं। तो हम आठ में से छः घटाएंगे। तो जब हम आठ में से छः घटाते हैं तो उत्तर आता है हमारा दो। तो इस दो को हम इकाई के स्थान पे लिख देते हैं। इसके बाद हम दहाई के अंक यानी कि पाँच में से आठ घटाएंगे। तो चूंकि आठ पाँच में से आठ घटाना संभव नहीं है तो हम क्या करेंगे, बगल वाले अंक यानी कि सैकड़ा से एक अंक हासिल उधार लेंगे। तो एक सैकड़ा में हमारे होते हैं दस दहाई, और चूंकि पाँच पहले से है यहाँ पे तो दस और पाँच मिलके हो गए पंद्रह। तो अब हम पंद्रह में से आठ को घटा सकते हैं। तो जब हम पंद्रह में से आठ घटाएंगे तो हमारा उत्तर आता है सात। तो इस सात को हम यहाँ दहाई के स्थान पे लिख देते हैं। अब चूंकि यहाँ हमने एक अंक हासिल दिया था तो अब यहाँ नौ नौ होकर के अब यहाँ एक अंक कम यानी कि आठ हो गया। तो अब हम आठ में से पाँच को घटाएंगे। तो जब हम आठ में से पाँच घटाते हैं तो हमारा उत्तर कितना आता है, तीन। तो इस तीन को हम सैकड़ा के स्थान पे लिख देते हैं। तो इस प्रकार जो हमारा प्रश्न था कि नौ सौ अंठावन सिक्का पूरा करने के लिए और कितने सिक्के चाहिए, तो इसका उत्तर क्या होगा, तीन सौ बहत्तर, यानी कि तीन सौ बहत्तर सिक्के और चाहिए। तो इस प्रकार हम जोड़ और घटाना के मिश्रित प्रश्नों को हल करते हैं। बाकी ये एक अभ्यास प्रश्न है, इसका उत्तर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दें ताकि हमें भी मालूम चले कि आपको कितना समझ आया। प्रश्न है, विनोद के पास चार सौ छप्पन रुपये थे, जिसमें से एक सौ एक रुपये सतीश को तथा दो सौ छब्बीस रुपये प्रवीण को दे दिया, तो अब विनोद के पास कितने रुपए बचे। तो प्रश्न को आप बिल्कुल ध्यान से इसका उत्तर आप कमेंट में दीजिएगा। बाकी वीडियो देखने धन्यवाद। मिलते हैं ऐसे ही ज्ञानवर्धक अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।